मुस्कार महां मिर्तुन्जे कुमार जा और अगले आधे घंटे तक कमोलिटी मार्केट पर सबसे बड़ी कबरे जारी है हम आपको बताएंगे कि हबते का आखरी दिन कमोलिटी मार्केट के लिहाज से कैसा है कहाँ पर एक्षन है कहाँ पर खबरे हैं और आगे आपके लिए क्या trade के मौके बन सकते हैं और आज की चर्चा में हमारे साथ कुछ खास मेहमान जोड़ रहे हैं हमारे साथ अनुज गुपता हैं IIIFL Securities के प्रितम पटनायक है XC Securities के और साथ हमारे साथ इसमा के प्रिसिदेंट अदित्य जुन जुन वाला भी इस वक जुड़ रहे हैं आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है और चुकिशुरवात हम कर रहे हैं महत्मूर्ण खबर के साथ एक खबर आई शुत्रों के हवारे से कल एजनसी पर ये खबर आई जिसमें food industry के official sources को code किया गया और उसमें ये कहा गया है कि अगले season में चीनी का export साढ़े 28% घट सकता है बड़ी गिरावाट आ सकती है इस गिरावाट अगर इतनी गिरावाट आती है तो इसका क्या impact होगा industry पर किसानों गन्ना किसानों पर और consumer पर इसकी पर हम बात करेंगे सबसे पहले और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आधित जुनजुनवाला जी इस पर जूट चुके हैं जो कि इसमा के president है जुनजुनवाला जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है Zee Business पर और इस खबर पर आपने सबसे पहले हमें वक्त दिया इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद सर्थ सबसे पहला सवाल मेरा आप से यह होगा यह खबर कल से चल रही है अलग-लग एजनिसियों के हवाले से मैं आप से जाना चाहता हूँ क्यों कि आप इसमा के president है क्या आपको भी लगता है कि आगले सीजन में 2022-23 में चीनी का export इस सीजन के मुकाबले बहुत कम रहेगा जहां तक मितन जी आपने कहा सवाल सही है लेकिन इसको इस तरह से देखना गलत है क्योंकि इसमें दो तरह की issues है लास्ट येर के मुकाबले में अगर इस साल हम देखें तो हमारे दो major issues changes है production चीनी का बराबर है लास्ट येर भी हमने 400 लाग तन चीनी का production किया था इस बार भी हम 400 लाग तन चीनी का production करने जा रहे है दो वज़े है export कम होने की पहली वज़े है कि हमने पिछले साल ethanol में conversion करीब-करीब 34 लाग तन चीनी हमारी ethanol में convert हुई थी जो इस बार हम लक्ष के मुकाबले 45 लाग तन चीनी convert करेंगे ethanol में तो अगर आप देखें 11 लाग तन का तो यहां फराद आ जाता है दूसरा जो हमारा last year को opening stock 82 लाग तन था जो इस बार घटके 60-65 लाग तन होगा तो 20 लाग तन हमारा opening stock कम हो जाता है तो इस तरह से अगर आप देखें तो हमारी availability जो रहनी चाहिए वो closing stock 60 लाग तन ही रहेगा तो surplus हमारा इस बार केवल 80 लाग तन ही रहेगा उसलिए हम लोग उने सरकार से 80 लाग तन की मांग export करने के लिए की है तो आप यह कहरें कि आपका surplus कम हो जाएगा ethanol में divergent ज्यादा है लिहाजा आप कम export कर पाएंगे राइट सर एक दम क्योंकि ethanol में divergent बढ़ने से और opening stock कम होने से जो हमारे पास surplus stock है उसी के मुकाबले हम export करेंगे इसलिए उसका prices पे और domestic पे कोई खास असर नहीं पड़ेगा और जहां तक बारा balance sheet है वो बराबर रहेगी उसके साथ अच्छा अच्छा एक बात बताईए सर मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जो ethanol में आपका divergent है और जो आप export करते हैं ज्यादा आप लोगों का margin कहां अच्छा होता है export में या ethanol के divergent में export का price अलग अलग समय पर अलग लग रहता है क्योंकि वो international बजार से link है depending upon कि market में कितनी requirement है और क्या international prices है अगर आप देखें तो last दो मेनों में international price गिरे हैं इसी के लिए हमने बार-बार सरकार से request किये कि अगले साल की policy का एलान जल्दी कर दे ताकि factory को लिए agreement करने के लिए और उचे लाम मिल सके और हम लोग समय पे agreement कर सके पिछले पांच साल के export के trend को हम देखें जो इस वक्त हम दिखा भी रहे हैं स्क्रीन पे लगातार export बढ़ रहा है चीनी का पिछले पांच साल का data हम दिखा रहे हैं और ये पिछले पांच से साल में पहली बारेशा होगा जब 2022-23 में export इस साल के मुकाबले कम होगा तो overall अगर मैं गन्ना किसानों के लिहाज से पूछूँ गन्ना किसानों के पेमिंट के लिहाज से पूछूँ उनको जो भाव आप लोग देते हैं उस लिहाज से पूछूँ तो उनके उपर इस ख़बर का क्या impact होगा इस पे उनका कोई असर इसलिए नहीं पड़ेगा क्योंकि हमारा जो production है वो 400 लाग तन ही है 400 लाग तन में जैसा मैंने बताया कि ethanol में है जो हमारा diversion बढ़ जाएगा और जो हम इस साल हमने additional export 20 लाग तन कर लिया है इससे कि हमारा closing stock balance हो गया है अता उसको देखते वे जो हमारा 110 लाग तन 110 लाग तन हम इस पार जो कर रहे हैं उसके ज़िए करम 80 लाग तन भी करते हैं तो comfortable position रहेगी अगर 80 लाग तन का भी एक्सपोर्ट होता है तो आप मतलब यह कह रहे हैं consumer के लिहाँ से ख़बर यह है कि आप कहरें कि चीनी की ना तो supply की दिक्कत होगी ना दाम बढ़ेंगे ना गन्ना किसानों को कोई नुक्सान होगा राइट सर फिलकुल सभी सब्सक्राइब अगला सवाल मेरा यह होगा festive season अभी शुरू होने वाला है या हो भी गया आप देखिए अब demand भी थोड़ी चीनी की ज़्यदा होती है इस दोरान तो अभी festive season में demand supply के हालात क्या रहने वाले हैं क्या दाम कुछ बढ़ेंगे या आपको लगता है कि त्योहारों में भी चीनी के दाम बढ़ने वाले नहीं है अभी भी जो दाम है वो अगर आप देखें तो last year के मुकाबले में कम हैं और जो prices है वो more or less stable से हैं आज के दिन में अगर आप यूपी का भाव देखेंगे तो 36 रुपे के आसपास है एक्स्वाइम मिल और महारास्टा के मिल में 33,3 का भाव है जिससे कि हमने सरकार को requirement किया है हमने कि थोड़ा बस्पी पे ध्यान देया MSP को बढ़ने की आवशक्ता है अच्छा कितनी डिमांड की है आपने शुगर की MSP बढ़ने की क्योंकि FRP अगर आपने देखा हम यह FRP बढ़ी है जिससे किसानों की 15 रुपए FRP जो बढ़ी है उसके proportionate में हमको MSP में भी बढ़ोतरी होनी चाहिए राइट कितनी बढ़ोतरी सर होनी चाहिए आपके हिसाफ से 36 रुपए minimum price रखने की मांग की है 36 रुपए आपने मांग की है ठीक है अब एक सवाल अभी जो आपको हाली में 12,10 अतरिक चिनी एक्सपोर्ट की मंजूरी मिली है उसमें से कितना एक्सपोर्ट हो गया है कितना बाकी है अगले महने की 15 तारिक तक मोठी एक्सपोर्ट हमारा कम्पलीट हो जाएगा अगर आप देखें 12,50 में 6,000 तो चिनी हमारी पोल्ड पे थी कुछ हमारी raw शुकर थी और कुछ प्रोसेस में थी तो हमारा अनुमान है कि सब्टेंबर तक हम यह पूरा कम्पलीट कर लेंगे ठीक है अब आखरी सबाल सर मेरा आप से ये कि सुगर एक्सपोर्ट पॉलिसी अगले साल की बात हो रही है कि इसको लेकर कुछ ताजा अपडेट आपके पास है कि कब तक यह पॉलिसी आ रही है और उस पॉलिसी में क्या कुछ होने वाला है हमारे पास अपडेट सरकार से बारता चल रही है तो सरकार सारे सिस्टम को देखते वे कोई ना कोई ज़ल्द नई पॉलिसी लाएगी जिस पे किसानों का मेलूप का और एक्सपोर्ट इंटरनेशनल मार्किट का तीनों का बैलेंस रहेगा अच्छा ठीक है चलिए बहुत शुक्रिया आप जुन जुनवाला जी आपका हमारे साथ जुनने के लिए और शुगर पर डीटेल में बात करने के लिए बताने के लिए कि इस पर क्या हालात है एक्सपोर्ट घरता है तो उसका क्या आसर होगा इस पर डीटेल में बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुनने के लिए